नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और हिंदी रिव्यू में। आज हम लोग रिव्यू करने वाले हैं फिल्म pagalpanti को। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों इस फिल्म की कहानी ये है कि तीन दोस्त हैं और वो बहुत जल्दी अमीर होना चाहते हैं।
पच्चीस दिन में पैसा डबल।
दोस्तों इस चाहत के चक्कर में वो लोग कुछ गैंगस्टर्स के चक्कर में पड़ जाते हैं और फिर पूरी कहानी हमें आगे पता चलती है। दोस्तों इस फिल्म में सौरभ शुक्ला, अनिल कपूर या अरशद वारसी जैसे वेटरन एक्टर्स हैं जिनकी एक्टिंग और कॉमिक टाइमिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। दोस्तों इस फिल्म में John Abraham भी हैं जिनकी एक्टिंग की भी तारीफ करनी चाहिए। दोस्तों जब फिल्म का नाम ही pagalpanti है और फिल्म के पोस्टर्स पर लिखा था कि आप अपना दिमाग घर पर छोड़ के आइए, तो दोस्तों मेरे को लगा था कि इस फिल्म में कुछ ना कुछ ऐसा होगा और कुछ मेटा या फोर्थ वॉल जोक्स होंगे, पर दोस्तों इस फिल्म में ऐसा नहीं है और मेरे को काफ़ी उम्मीदें थी पर मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड हो गया। दोस्तों जब फिल्म का नाम ही pagalpanti है तो हम लोग इस फिल्म को सही में क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकते। दोस्तों जो फिल्म का प्लॉट है वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है और फिल्म के ऑलमोस्ट हर सीन में काफ़ी सारे कैरेक्टर्स हैं। दोस्तों ये फिल्म देखने के बाद थोड़ा बहुत मेरे को ऐसा लगा कि इस फिल्म की राइटिंग बहुत ज़्यादा लेजी थी। दोस्तों इस फिल्म में वी एफ एक्स का काफ़ी इस्तेमाल किया गया है और दोस्तों ये जो वी एफ एक्स का इस्तेमाल है ये ऑब्वियसली मार्वल के लेवल का नहीं है, पर दोस्तों ये वी एफ एक्स को देख के आपको ज़रूर अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि काफ़ी जगह देखने में पता चल रहा है कि ये वी एफ एक्स है और नकली लगता है। दोस्तों फिल्म में काफ़ी जगह रोहित शेट्टी को भी श्रद्धांजलि दी गई है, जिस तरह से फिल्म में गाड़ियों को उड़ते हुए दिखाया है, या तो गाड़ियाँ हवा में उड़ रही हैं दोस्तों या फिर गाड़ियाँ बम से उड़ रही हैं। मुझे ये देख के काफ़ी जगह लगा कि ये फिल्म थोड़ी बहुत रोहित शेट्टी के फिल्मों से इंस्पायर्ड है। दोस्तों इस फिल्म में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मेरे को लगा कि ना ही होती तो बेहतर रहता। जैसे कि दोस्तों इस फिल्म में एक छोटा सा पेट्रियाटिक एंगल है जो मेरे को लगा कि शायद स्किप कर सकते थे, या फिर दोस्तों इस फिल्म में एक कैरेक्टर है जो एक डायमंड ट्रेडर है और दोस्तों वो डायमंड ट्रेडर काफ़ी हिसाब से नीरव मोदी की तरह लगता है। तो दोस्तों ये चीज़ें मेरे को देख के लगा कि शायद स्किप कर सकते थे क्योंकि मेरे को लगा ये थोड़ा एक डेस्परेट अटेम्प्ट था, आ, क्योंकि फिल्म ओवरऑल थोड़ी खाली है और फिल्म की राइटिंग उतनी स्ट्रांग नहीं है, लेजी है, तो मेरे को लगा कि ये सब चीज़ें डाल के थोड़ा सा उसको बढ़ाने चढ़ाने की कोशिश की गई थी। दोस्तों मेरे हिसाब से फिल्म काफ़ी बढ़िया हो सकती थी। जैसा मैंने पहले कहा कि फिल्म का नाम pagalpanti है और जो पोस्टर्स वगैरह मैंने देखे तो उसके हिसाब से मेरे को लगा कि फिल्म काफ़ी सही हो सकती थी। पर दोस्तों जिस तरह के फिल्म में गैग्स थे, जोक्स थे, वो देख के मेरे को लगा कि बहुत ही ज़्यादा मीडियोकर थी और जो फिल्म की राइटिंग थी वो बहुत लेजी थी। जो फिल्म के कुछ पार्ट्स हैं वो जो ये वेटरन एक्टर्स हैं उनकी कॉमिक टाइमिंग और उनकी डायलॉग डिलीवरी ही है जो फिल्म को थोड़ा बहुत बचा लेती है। दोस्तों मेरे बिल्ली ने भी ये फिल्म देखी है, तो चलिए हम उससे पूछ लेते हैं उसके इस फिल्म के बारे में क्या विचार हैं।
तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं कि मेरी बिल्ली ज़्यादा खुश नहीं है और दोस्तों ये ऑब्वियस है क्योंकि एक दूसरी फिल्म है टोटल धमाल जिसमें एक सीन था जिसमें नकली शेर थे, वैसा का वैसा सीन इन लोगों ने इसमें भी डाल दिया है। इसमें जो शेर दिखाए गए हैं वो साफ पता चल रहा है दोस्तों कि वी एफ एक्स है। और दोस्तों मेरे बिल्ली के स्टैंडर्ड्स बहुत ज़्यादा हाई है तो फिर उसको ये पसंद नहीं आया। चलिए दोस्तों आए थे रेटिंग्स पे। तो इस फिल्म के वेटरन एक्टर्स की एक्टिंग के लिए मैं इसको दूंगा पाँच में से तीन स्टार और दोस्तों इस फिल्म के डायरेक्शन के लिए मैं इसको दूंगा पाँच में दो स्टार। दोस्तों इस फिल्म के वी एफ एक्स के लिए मैं दूंगा उसको पाँच में से एक स्टार और दोस्तों ओवरऑल मैं इसको दूंगा पाँच में से तीन स्टार। दोस्तों मेरा फाइनल वर्डिक्ट ये रहेगा कि आप चाहे तो ये फिल्म जाके देख सकते हैं, पर मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ये फिल्म ना देखें। जो इस फिल्म में टिकट के पैसे आप खर्च करने वाले हैं उस पैसे से आप किसी गरीब व्यक्ति या किसी गरीब बच्चे को खाना खिला दीजिए, किसी गरीब बच्चे के स्कूल के फीस भर दीजिए, या दोस्तों आप किसी मेंटल हेल्थ अवेयरनेस ऑर्गेनाइजेशन को थोड़ा पैसा डोनेट कर दीजिए, क्योंकि इस फिल्म को देखने के बाद आपको लगेगा कि आपके पैसे वेस्ट हो गए और इससे अच्छा आप वो पैसे का कुछ और उपयोग कर लेते। जो दोस्तों ये चीज़ें करके आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगी वो इस फिल्म को देखने से बहुत ज़्यादा रहेगी। चलिए दोस्तों ये था हमारा आज का हिंदी रिव्यू। आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको इस फिल्म को देख के क्या लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके सब्सक्रिप्शन से हमारे चैनल की काफ़ी मदद होती है और जो भी लोग इस चैनल के पीछे हैं उनको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। दोस्तों अगर आपको डिबेट पसंद है तो हमारा एक पॉडकास्ट है film feud पॉडकास्ट, जहाँ पे हम लोग फिल्म्स को डिबेट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको डिबेट्स पसंद है जहाँ पे लोग एक दूसरे पे चिल्ला नहीं रहे हैं और बीस लोग नहीं हैं जो डिबेट कर रहे हैं एक साथ, और दोस्तों आपको फिल्म्स के बारे में बात करना या डिबेट करना पसंद है अपने दोस्तों से, तो आपको ये पॉडकास्ट सुनने में बहुत मज़ा आएगा। दोस्तों आप ये पॉडकास्ट किसी पॉडकास्ट ऐप पे सुन सकते हैं जैसे आईट्यून्स या स्टिचर वगैरह। और दोस्तों आप चाहे तो हमारे चैनल पे इसके वीडियोस भी देख सकते हैं। दोस्तों हमारे चैनल में और भी वीडियोस हैं जिसमें हमने रिव्यूज़ किए हैं या फिर हमने और डिबेट्स करी हैं। तो दोस्तों अगर आप वो सब भी देखना चाहेंगे तो आप हमारा चैनल ज़रूर चेक करिए। चलिए दोस्तों ये था आज का वीडियो। अब मैं आपको अगली बार मिलूंगा, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए।